तो hindikibindi चैनल में आप सभी का स्वागत है। तो दोस्तों आज के इस वीडियो में आप सभी के लिए एक महत्वपूर्ण टॉपिक जो है मैं लेके आई हूँ। तो देखिए UPHESC में जितने भी कहानियाँ दी गई है उन कहानियों के जो महत्वपूर्ण कथन है, तो आज का वीडियो इसी पर आधारित है, उन महत्वपूर्ण कथनों पर। तो UPHESC के अंतर्गत जितनी भी कहानियाँ हैं उनके प्रश्न, प्रश्नोत्तर नहीं, कथन हम करेंगे, क्योंकि देखिए प्रश्नोत्तर तो हम करते रहते हैं, चाहे प्रश्नोत्तर आगे पीछे हो, बीच में होता ही रहता है, लेकिन कथन भी बीच से पूछ लिए जाते हैं, चाहे वो उपन्यास हो, कहानी हो, नाटक हो, तो इस पे भी प्रश्न पूछा जाता है। तो आज हम कहानियों के कथन करेंगे। तो सबसे पहली जो कहानी आती है वो है दुनिया का अनमोल रतन, प्रेमचंद कृत। तो सबसे पहला कथन है, अगर तू मेरा सच्चा प्रेमी है तो जा दुनिया की सबसे अनमोल चीज़ लेकर मेरे दरबार में आ। तो यहाँ मैंने कहानी तो ऑलरेडी आपको बता दी कि ये दुनिया का अनमोल रतन की कथन है। किसके द्वारा कहा गया है? दिल फरेब के द्वारा कहा गया है। अगला कथन है, उन प्रेमियों में नहीं जो इत्र-फुलेल में बसकर और शानदार कपड़ों से सजकर आशिक के वेश में माशूकियत का दम भरते हैं। अगला कथन है, मर्द बन यूं मत हार मान, मजबूत इरादे ही मोहब्बत की मंजिल पर ले जा सकती है। ये किसका कथन है? बुजुर्ग का। अगला कथन है, गुलामी की जिंदगी से बेहतर मर जाना है। तो ये किसका कथन है? सिपाही का। अगला कथन है, खून का वह आखिरी कतरा जो वतन की हिफाजत में गिरे, दुनिया की सबसे अनमोल चीज़ है। तो ये कथन तो कई बार परीक्षा में पूछ लेते हैं कि खून का वह आखिरी कतरा जो वतन की हिफाजत में गिरे। तो इस प्रकार से ये कथन भी महत्वपूर्ण है और इस प्रकार से ये कथन भी पूछा जा चुका है। तो जो मुझे इम्पोर्टेंट लगे मैंने आप सभी को बताए हैं। तो अगली कहानी है कफन। इसका कथन है, मालूम होता है बचेगी नहीं, सारा दिन दौड़ते दौड़ते हो गया, जा देख तो आ। ये कथन किसका है? घीसू का। अगला कथन है, मरना ही है तो जल्दी मर क्यों नहीं जाती। ये कथन किसका है? माधव का। अगला कथन है, मेरी औरत जब मरी थी तो तीन दिन तक उसके पास से हिला तक नहीं। तो ये बात किसने कही थी? घीसू ने। और किससे कही थी? तो अपने बेटे माधव से।
अगला कथन है, मैं सोचता हूँ कोई बाल बच्चा हुआ तो क्या होगा। तो ये कथन किसका है? माधव का है। तो यहाँ पर बेरोजगारी की भी बात देखिए सामने आ जाती है कि घर में गरीबी बेरोजगारी की बात हम यहाँ कह सकते हैं कि उसको भविष्य को लेके चिंता होती है कि अगर उसकी, क्योंकि उसकी पत्नी जो होती है वो प्रसव पीड़ा से कराह रही होती है, तो ऐसे में वो सोचता है कि अगर इसकी जो इसका जो प्रसव है वो सही से हो जाएगा, बच्चा अगर कोई हो गया तो फिर क्या होगा, उसका फ्यूचर जो है उसको लेके, उसके भविष्य को लेके उसको चिंता रहती है। अगला कथन है, अब कोई क्या खिलाएगा, वह ज़माना दूसरा था। ये कथन किसका है? ज़माना, देखिए आप इससे भी पता लगा सकते हैं कि पुराने ज़माने की बात कौन करेगा, यहाँ पे बुजुर्ग होगा वही करेगा। तो ये कथन किसका है? घीसू का। अगला कथन है, बड़ी विपत्ति में हूँ, माधव की घरवाली रात को गुजर गई। तो ये बात किसने कही? घीसू ने। किससे? जमींदार से। अगला कथन है, लकड़ी तो बहुत है, अब कफन चाहिए। तो किसको कफन चाहिए था? माधव को। अगला कथन है, कैसा बुरा रिवाज है कि जीते जी तन ढकने को चीथड़ा भी न मिले, उसे मरने पर नया कफन चाहिए। तो प्रेमचंद देखिए जो यथार्थवाद की जो झलक है वो यहाँ इस कथन में देखने को मिलता है कि वाकई जो एक सच्चाई हम कह सकते हैं कि जीते जी अनाज का दाना या तन ढकने के लिए वस्त्र नहीं मिलता, लेकिन ऐसा रिवाज है कि मरने पर कफन चाहिए ही चाहिए, उसको उन्होंने एक ज़रूरत बना दिया है। सेम यही चीज़ जो है हम गोदान उपन्यास में भी देखते हैं कि अनाज के लिए वो लोग घर में कितनी गरीबी या कुछ भी झेल रहे होते हैं, कृषक जीवन का जो दर्द पीड़ा है वो दिखाया गया है, लेकिन मरते टाइम में जो है गोदान की बात जो उसमें कही गई है। तो एक जो ये परंपरा जो चली आ रही है उसको निभाने की बात और उस यथार्थवाद की झलक हम प्रेमचंद के उपन्यासों में देख सकते हैं। तो यहाँ ये कथन इस चीज़ को भी उजागर करता है। तो ये कथन घीसू के द्वारा कहा गया है। अगला कथन है, दुनिया का दस्तूर है नहीं लोग बांधने को हजारों रुपए क्यों दे देते हैं, कौन देखता है परलोक में मिलता है या नहीं। ये कथन किसका है? माधव का। अगला कथन है, बड़े आदमियों के पास धन है फूके, हमारे पास फूकने को क्या है। ये कथन किसका है? घीसू का।
अगला कथन है, बड़ी अच्छी थी बेचारी, मरी तो खूब खिला पिलाकर। ये किसका कथन है? माधव का। तो इन्होंने क्या किया दोनों बाप बेटों ने, जो कफन के पैसे मिले थे इनको, उन पैसों से इन्होंने कफन ना खरीद कर खाने पीने की चीज़ें जो है खरीद ली। और इसलिए ये कथन जो है इन्होंने यहाँ पे ये उजागर किया कि बड़ी अच्छी थी, मरी तो खूब खिला पिला कर। अगला कथन है, हमारी आत्मा प्रसन्न हो रही है तो क्या उसे पुण्य ना होगा? ये कथन किसका है? घीसू का। अगला है, ले जा खूब खा और आशीर्वाद दे, जिसकी कमाई है वह तो मर गई। ये कथन किसका है? घीसू का। किससे कह रहे हैं? उस भिखारी को, क्योंकि उन्होंने उसे भी खाने के लिए दे दिया क्योंकि वो उसकी तरफ देखा जा रहा था। अगला कथन है, मगर दादा बेचारी ने जिंदगी में बड़ा दुख भोगा। तो यहाँ बेचारी किसके लिए कहा है? माधव की पत्नी के लिए, बुधिया के लिए, और किसने कहा है? तो माधव ने ये बात कही है। अगला कथन है, क्यों रोता है बेटा, खुश हो कि वह माया जाल से मुक्त हो गई, जंजाल से छूट गई। तो ये बात किसने कही? घीसू ने, क्योंकि माधव जो है अपनी पत्नी को याद करके रोने लग गया। अगला कथन है, देखिए यहाँ पे आपने एक और चीज़ देखी होगी कि अभी जो परीक्षा में क्या है, जो गाने आते हैं, गीत दिए गए हैं, वो भी पूछा गया है। आ, जो ये गाना हम कह सकते हैं तीसरी कसम कहानी में गीत था, उसकी पंक्तियाँ दी गई थी। तो यहाँ पर जो है देखिए, ठगनी क्यों नैना झमकावे ठगनी, ये बात, ये जो गाना है दोनों ने यानी घीसू और माधव ने जो है मिलके ये गाना गाया है और ये गाना इसमें कफन कहानी में दी गई है, तो आप इसको देख लीजिएगा। अगला जो कहानी के कथन आ रहे हैं वो है कानों में कंगना का, राजा राधिका रमण कृत। तो यह पहला कथन है, नरेंद्र अब मैं चला, किरन तुम्हारे हवाले है। तो ये बात किसने कही है? योगेश्वर ने। योगेश्वर कौन था? किरण के पिताजी। अगला है, कंकरी जल में जाकर कोई स्थायी विवर नहीं फोड़ सकती, क्षण भर जल का समतल भले ही उलट पुलट हो, लेकिन इधर उधर से जल तरंग दौड़कर उस छिद्र का नामो निशान भी नहीं रहने देती। तो ये कंकरी जल में जाकर इस टाइप से कथन जो है परीक्षा में पूछा गया है। तो ये कथन कानों में कंगना का है। अगला कथन है, यदि स्वर्ग से देवेंद्र भी आकर इस लोक चलाचल में खड़े हों, फिर संसार देखते ही देखते उन्हें अपना बना लेगा। तो ये बीच बीच में कथन टाइप से दिए गए हैं जो नरेंद्र सोचता है, तो इस टाइप से है, तो किसी के द्वारा कथन के रूप में नहीं कहा गया, लेकिन इस कहानी में आया गया है, तो आप इन कथनों को भी देखिएगा।
अगला जो कथन है वो है, यदि किरन आज की यह घटना मुझे मरते दम तक नहीं भूलेगी, यह भीतर तक बैठ गई। ये बात किसने कही? नरेंद्र ने। अगला है, गोपियों को कभी स्वप्न में भी नहीं झलका था कि बांस की बांसुरी में घूंघट खोलकर नचा देने वाली शक्ति भरी है। तो इस प्रकार से बीच से भी कथन पूछ लेते हैं। अगला है, जिस पंचवटी का अनंत यौवन देखकर राम की आंखें भी खिल उठी थी, वहां के निवासियों ने कभी अमर तरु के फूलों की माला नहीं चाही, मंदाकिनी की छींटों की शीतलता नहीं ढूंढी। तो ये भी इस कहानी का कथन है। अगला है, पहली बार देखकर उसे इस लोक की सुंदरी समझना दुस्तर था, एक लपट जो लगती किसी नशा सी चढ़ जाती। अब यहाँ नशा चढ़ने की बात ये किसके लिए कहा गया है? सुंदरी की बात ये जो है किन्नरी के लिए कहा गया है कि किरण ने जब उसको पहली बार सॉरी जब नरेंद्र ने उसको पहली बार देखा तो क्या उसको महसूस हुआ। अगला है, मैं भी निरंतर जलने लगा, लेकिन ज्यों-ज्यों जलता गया जलने की इच्छा जलाती रही। ये कथन किसके विषय में कहा गया है? नरेंद्र के विषय में। अगला कथन है, और मैं तो अपने स्वर्ग के दरवाजे पर सर रखकर निराश लौटा था, मेरी वेदना क्यों ना बड़ी हो। तो ये जो है देखिए, ये कहानी जो है मैं शैली में लिखी गई है, तो ये सारी जो कथनें बीच में आ रही है नरेंद्र के द्वारा ही आ, कही गई है। अगला है, हाय मेरी उंगलियों में एक अंगूठी भी रहती जो उसे नजर कर उसके चरणों पर लौट लौटता। तो ये बात जो है नरेंद्र ने सोचा कि जिस प्रकार से शकुंतला की जो अंगूठी देखकर राजा को याद आ गया था, तो काश उसके पास भी कोई अंगूठी इस प्रकार से रहती। अगला है, जो ही किरण के पास कुछ भी बचा हो तब फौरन जाकर मांग लाओ। अब जूही कौन थी? जो उनके यहाँ काम करती थी। और ये बात कथन जो है किसका कहा गया है? नरेंद्र का, कि वो कहता है कि किरण के पास जो कुछ भी हो उसे जाकर मांग लाओ। और वो किसे देता था? तो किन्नरी को। अगला कथन है, मेरी स्मृति तड़ित वेग से नाच उठी, दुष्यंत ने अंगूठी पहचान ली, भूली शकुंतला उस पल याद आ गई, लेकिन दुष्यंत सौभाग्यशाली था कि उसे जो है शकुंतला मिल गई, लेकिन जो किरण थी वो नरेंद्र को नहीं मिली, उसकी मृत्यु हो गई। तब उसको अपनी गलती पर जो है पछतावा हुआ।
अगला कथन है, आँखों पर की पट्टी खुल पड़ी, लेकिन हाय खुली भी तो उस समय जब जीवन में केवल अंधकार ही रह गया। क्योंकि किरन का जो है अंत हो चुका था, जब तक वो वापस लौटा किरन की ज़िंदगी में तब तक किरन उसकी ज़िंदगी से जा चुकी थी और उसके पास सिवाय पछतावे के कुछ भी नहीं था। तो ये कहानी थी, कानों में कंगना के कथन थे। अगली कहानी है ताई। चलिए इसके महत्वपूर्ण कथनों को देखते हैं। तुम्हारा यह कैसा व्यवहार है, बच्चे को ढकेल दिया, जो उसे चोट लग जाती तो। तो ये किसका कथन है? रामजी दास का, जो कि कौन है? ताऊ है, ताई के पति हैं। ना जाने कब किसका जी कैसा होता है, तुम्हें उस उन बातों की कोई परवाह ही नहीं, अपनी चुहल को काम, अपनी चुहल से काम है। ये किसका कथन है? रामेश्वरी का। और किससे कहती है? रामजी दास से, ताऊ से। मगर तुम्हारा हृदय न जाने किस धातु का बना हुआ है। ये किसने कहा? बाबू रामजी दास ने ताई के लिए। पराये धन से भी कब कहीं घर भरता है। तो ये जो है रामेश्वरी ने रामजी दास से कही थी। और यह पराये धन से क्या तात्पर्य है, एक यहाँ ये भी प्रश्न आता आ सकता है। तो देखिए यहाँ पराये धन से जो उनके भतीजे थे, भतीजा था, उसकी बात जो है उससे प्रेम की बात हो रही थी, क्योंकि ताई की अपनी संतान नहीं थी। तो रामजी दास का कहना था कि अपने छोटे भाई के बच्चों को ही वो अपना बच्चा समझकर पाले, आप उन्हें प्यार करे। तो यहाँ रामेश्वरी का यही कहना था कि पराया धन यानी कि दूसरों की चीज़ों से हम कितनी देर खुश रह सकते हैं। तो ये यहाँ तात्पर्य हो जाएगा। आदमी संतान के लिए ना जाने क्या क्या करते हैं, पूजा पाठ करते हैं, व्रत रखते हैं, पर तुम्हें इन बातों से क्या काम। ये किसका कथन है? रामेश्वरी का। बच्चे के लिए जो वो रामजी दास से बहस उसकी होती है वो है। अगला है, पूजा पाठ व्रत सब ढकोसला है, जो वस्तु भाग्य में नहीं वह पूजा पाठ से कभी प्राप्त नहीं हो सकती। देखिए ये कथन जो है किसी परीक्षा में भी आ, पूछा जा चुका है। आ, जो ये तेलंग तेलंगाना साइड का जो टीचर का होता है उसमें ये प्रश्न आया हुआ था। तो इस प्रकार से बीच में प्रश्न पूछ लेते हैं। ये कथन रामजी दास का है। ऐसे ही विश्वास पर सब बैठ जाएँ तो काम कैसे चले, ये किसका कथन है? रामेश्वरी का। अगला है, कभी कभी तो तुम्हारा व्यवहार अमानुषिक हो उठता है, ये किसका कथन है? बाबू रामजी दास का। अगला कथन है, आदमी उपाय तो करके देखता है, फिर होना ना होना भगवान के अधीन है, ये किसका कथन है? रामेश्वरी का। अगला कथन है, तुम इन ज्योतिषों की बात पर विश्वास करते हो जो दुनिया भर के झूठे और धूर्त हैं, ये बात रामजी दास का है, ताऊ का। अगला है, शास्त्र में जो लिखा है वही वे भी कहते हैं, वह झूठा है तो वे भी झूठे हैं, ये बात किसने कही? रामेश्वरी ने।
अगला है, भला ऐसा कौन सा मनुष्य होगा जिसके हृदय में संतान का मुख देखने की इच्छा ना हो? ये बात किसने कही? रामजी दास ने। जब ताई उनसे ये बात कह रही थी तो उनका कहना था कि उनकी भी इच्छा है, लेकिन जब नहीं लिखा किस्मत में तो वो क्या कर सकते हैं। अगला कथन है, शास्त्र में लिखा है जिसके पुत्र नहीं होता उनकी मुक्ति नहीं होती। ये भी कथन आ चुका है। तो ये कथन किसका है? रामेश्वरी का। अगला है, अपने प्रेम को छिपाने की चेष्टा व्यर्थ है, क्योंकि उन्होंने कहीं ना कहीं वो प्रेम ताई के अंदर देख लिया था। तो ये कथन किसका है? बाबू रामजी दास का। अगला कथन है, यह मेरा पुत्र होता तो आज मुझमें मुझसे बढ़कर भाग्यवान स्त्री संसार में दूसरी ना होती। ये किसने कहा है? रामेश्वरी ने। जब वो बच्चे को प्यार से देखती हैं और बच्चे का मुख देख के उनको वो प्यार जो है उनके अंदर जाग उठता है। तो चलिए आज हम इतने ही कहानी के कथनों को लेते हैं। नेक्स्ट वीडियो में मैं बाकी के कहानियों के कथन आप सभी के लिए ले लूँगी। तो आप सभी को ये वीडियो कैसा लगा कमेंट करके ज़रूर बताइएगा और चैनल पर नए हैं तो सब्सक्राइब भी ज़रूर करिएगा और किसी वीडियो संबंधित कोई जानकारी चाहिए तो वह भी कमेंट ज़रूर करिएगा। धन्यवाद।